हेलो बच्चों, कैसे हो बेटा? मैं सोहन लाल शर्मा एक बार फिर से एक नई अपडेट के साथ। और जैसे कि नई अपडेट आपको पता है, बहुत सारी वीडियोस भी आपने देखी है। सीबीएसई का सिलेबस चेंज हुआ है, लेकिन काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनके माइंड में ये क्वेश्चन है भाई उन्हें जो डिलीटेड सिलेबस है वो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो पहले तो हम बात कर लेते हैं अभी सिलेबस डिलीट क्या क्या हुआ है। अब जैसे जो आपका ये पूरा आ, मैंने यहाँ पे सिलेबस लिया है। अब जैसे नंबर सिस्टम यानी कि जो आपका रियल नंबर है वो सिक्स मार्क्स का आने वाला है, जिसमें बिल्कुल आपका सिंपल सा टॉपिक है। अलजेब्रा में आपके जो है आ, तीन चैप्टर्स हैं, polynomial, linear equation, quadratic equation, ये ट्वेंटी मार्क्स का है। आ, इसके बाद coordinate geometry six marks, geometry में दो ही चैप्टर बचे हैं, एक आपका डिलीट हो गया है। आ, इसमें ट्रायंगल्स और सर्कल टॉपिक आपके आएंगे, तो दो ही टॉपिक आपको करने हैं। कंस्ट्रक्शन आपका डिलीटेड है। इसके बाद है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री में आपके दो टॉपिक हैं, एक तो आपका इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री और हाइट एंड डिस्टेंस। थोड़ा सा टॉपिक ट्रिग्नोमेट्री में डिलीट हुआ है, तो वो भी आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो हम डिस्कस बाद में करते हैं, एक बार देख लेते हैं। इसके बाद मेंसुरेशन जो आपका टेन मार्क्स का आ रहा है, इसमें दो आपके चैप्टर्स हैं, आ, एक तो एरिया रिलेटेड टू सर्कल और सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, और लास्ट तो है आपका यूनिट स्टेट्स एंड प्रोबेबिलिटी। तो दो टॉपिक हैं ये आपके, और ये आपका इलेवन मार्क्स। तो ज़्यादा इसमें जो वेटेज है उसमें चेंजेस नहीं हुए हैं। इसके बाद अब जैसे रियल नंबर है, इसमें हमारे जो टॉपिक्स हैं इसमें आपका यूक्लिड्स डिलीटेड है, यूक्लिड डिवीज़न लेमा इसमें डिलीट हुआ है आपका, यूक्लिड डिवीज़न लेमा ये आपका डिलीटेड है। और इसके बाद इसमें आपका डिलीटेड है यूक्लिड डिवीज़न लेमा, ठीक है। इसके बाद एक आपका इसमें जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है वो भी डिलीट हुआ है, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन, ये दो टॉपिक डिलीटेड है। तो जो चैप्टर वन है आपका, बिल्कुल कह सकते हैं ना, अब आपका ट्वेंटी परसेंट बच गया है, एटी परसेंट तक तो डिलीट हो गया, क्योंकि इजी टॉपिक आपका बचा है, सिलेक्टेड से टॉपिक आपके रह गए हैं। इसके बाद यदि हम बात करें पोलिनोमियल में, पोलिनोमियल में भी आपका डिवीजन एल्गोरिथम डिलीटेड हुआ है, डिवीजन एल्गोरिथम। तो इससे क्या है आपका जो एक्सरसाइज 2.3 है और एक्सरसाइज 2.4 दोनों आपका डिलीटेड हो गया है। तो यानी कि पोलिनोमियल टॉपिक भी आपका सिर्फ क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल का ग्राफ, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल के जीरोस, बस यही इतना ही टॉपिक आपका लिमिटेड सा बचा है। इसके बाद यदि हम बात करें पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस, इसमें आपके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड और दो चीज़ें डिलीट हुई है। एक आपकी इक्वेशंस वो थी जी बेटा Equation reducible to linear form, ठीक है, ये भी आपका डिलीट हुआ है। तो दो एक्सरसाइज हम इसमें कह सकते हैं, एक्सरसाइज 3.5 एंड 3.6। 3.5 में एक चीज़ का ध्यान आपको रखना है, थ्री पॉइंट, थ्री पॉइंट फाइव जो एक्सरसाइज आप करेंगे तो उसमें आपको जो कंडीशन वाले क्वेश्चंस है, जिसमें अननोन वैल्यू वाले क्वेश्चन, जिसमें हम सॉल्यूशन की कंडीशन अप्लाई करते हैं, वो वाले क्वेश्चन आपको करने हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपका जो एक मेथड है वो पूरा डिलीट हुआ है, और वो मेथड है आपका बेटा जी, हाँ जी, completing the square method, completing the square method, ये मेथड आपका डिलीटेड है इसमें, बाकी सब सेम है। आ, इसके बाद यदि हम बात करें एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, इसमें लगभग आप ये कह सकते हैं आ, कुछ भी डिलीट नहीं है, इसमें कोई डिलीशन नहीं है, पूरा टॉपिक आपको करना पड़ेगा, कंप्लीट चैप्टर आपको करना है, ये कंप्लीट चैप्टर आपको करना है। यदि हम बात करें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपका area of triangle, area of triangle जो आपका एक्सरसाइज 7.3 था वो आपका डिलीट हुआ है इसमें से। आ, इसके बाद ज्योमेट्री में जो आपका ट्रायंगल टॉपिक है, वैसे डिलीट कुछ नहीं है, एक्सरसाइज सभी करनी है, टॉपिक आपका कंप्लीट इसमें आ रहा है, लेकिन इसमें आपका क्या रहेगा बेटा, जो थ्योरम्स है वो थ्योरम आपकी कम आ रही है। जैसे इसमें आपका एक थेल्स थ्योरम है, ये आपका बीपीटी, ये आपने करना है, ये आपका प्रूव करना भी आएगा इसमें। और सेकेंड है कन्वर्ज ऑफ बीपीटी, ये वैसे थ्योरम तो आपका एक ही आ रहा है बीपीटी, वो आपने अच्छे से करना है। आ, उसके बाद है आ, ये सिमिलैरिटी क्राइटेरिया है, ये आपको प्रूव करने आएंगे। और इसमें से पीजीटी आपका कंप्लीटली डिलीटेड हो गया है, पीजीटी आपका डिलीट हो गया है, आप कह सकते हैं एक्सरसाइज जो 6.5 है कंप्लीटली डिलीटेड है, जो एक्सरसाइज 6.5 है कंप्लीटली डिलीटेड है, वो आपको करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा अब। इसके बाद हम बात करते हैं सर्कल। सर्कल में आपका जो है, क्योंकि छोटा सा टॉपिक है सर्कल, वो आपको पूरा करना है, ये आपने पूरा करना है, कंप्लीट टॉपिक आपको करना है। अब एक आपका था कंस्ट्रक्शन टॉपिक, पूरी तरह से आपका डिलीट हो गया है। ट्रिग्नोमेट्री की यदि हम बात करें बेटा, ट्रिग्नोमेट्री में आपका रेशियो आ जाएगा, रेशियो ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल, लेकिन 0 से 90 जो हम करते हैं वो आपको सभी करने हैं, लेकिन इसमें एक टॉपिक जो आपका डिलीट हुआ है that is complementary angle, complementary angles वाला आपका जो है डिलीट है। यदि हम बात करें ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की, तो sine square A plus cos square A, ये आइडेंटिटी आपको करनी है। जैसे एक दो आइडेंटिटीज में आती है, one plus cot square A is equal to cosecant square A, one plus tangent square A equals to secant square A, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके नहीं आएंगे, ठीक है। इसके बाद हाइट एंड डिस्टेंस ये आपका कंप्लीट आएगा, इस लेकिन इसमें मोस्टली केसेस में 30, 45 और 60 इनसे रिलेटेड ही आपके क्वेश्चंस जो है आएंगे बेटा। ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक एप्लीकेशन है इसमें 30 डिग्री एंगल, 45 डिग्री और 60 डिग्री।
बात करें एरिया रिलेटेड टू सर्कल, यदि हम मेंसुरेशन पे चलें, area related to circle simple सा टॉपिक आपका हो गया है ये। आ, एक तो आपको सर्कल के बारे में आपने पढ़ा था, सर्कल टॉपिक हम पहले भी कर चुके हैं, ठीक है, सर्कल टॉपिक हम पहले भी कर चुके हैं। और इसके साथ साथ इसमें टेंजेंट, सॉरी इसमें आएगा आपका सेगमेंट और सेक्टर, और वो भी एंगल कौन कौन से आएंगे आपके, 60 डिग्री, 90 डिग्री और 120 डिग्री। इन्हीं एंगल्स पे आपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, इसके बाद के एंगल आपके नहीं आने वाले। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम ये भी आपका लिमिटेड कर दिया है। अब इसमें क्या क्या आ रहा है आपका, surface area and volume of combination of any two solids, that is cubes, cuboid, sphere, hemisphere, right circular, cylinder and cones. Means आपका जो है एक्सरसाइज यदि हम बात करें 13.3, 13.4, ये दोनों आपका डिलीटेड है। तो यानी कि जो आपका topic surface area and volume है ये भी आपका लिमिटेड हो गया है। अब लास्ट में हम बात करते हैं stats, mean, median and mode, group data by, by modal situation to be avoided. वो दोनों मिक्स जो आपके सिचुएशंस है वो इसमें से डिलीटेड है। और यदि हम मीन की भी बात करें, मीन का जैसे हम पहले भी स्टेप डेविएशन मेथड था, अभी तक वैसा हुआ नहीं है, क्योंकि स्टेप डेविएशन और जो हमने एक मेथड किया था अज्यूम मीन लगभग मिलते जुलते हैं, ज़्यादा डिफरेंस उनमें नहीं है। तो ये पूरा टॉपिक आपको करना है, बस एक्सरसाइज 14.4 यानी कि जो आपका टॉपिक था ना एक जिसमें आपको ओजाइव बनाना है, तो वो आपका डिलीटेड है। 14.4 आपका डिलीट हो गया इसमें से, ये इसमें से डिलीटेड है। अब जो प्रोबेबिलिटी है उसमें तो कुछ है ही नहीं, आपने कंप्लीट टॉपिक करना है। प्रोबेबिलिटी तो वैसे पहले से भी बहुत ईजी था। ये तो बात हुई बेटा भी हमने जो है डिलीटेड पोर्शन देख लिया है। अब बच्चों के माइंड में क्वेश्चन है भी हमें डिलीटेड टॉपिक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अब देखो जैसे टेंथ क्लास का आपका जो MATHEMATICS है, मैं तो यही कहूँगा भी आप, क्योंकि जो टेंथ का मैथ है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अब जो कई बच्चे ऐसे भी हैं, कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने आगे इलेवेंथ में मैथ लेना है नहीं लेना है, लेकिन टेंथ जो बेसिक MATHEMATICS है, बेसिक जो आपको इन्फॉर्मेशन है वो होनी चाहिए। और दूसरा जो बच्चे आगे मैथ ऑप्ट कर रहे हैं, मान लिया आप बच्चों ने मैथ्स के साथ जाना है विद MATHEMATICS, आप इलेवेंथ में मैथ्स लेने वाले हो, तो आपको पूरा सिलेबस करना चाहिए, आपको कंप्लीट सिलेबस जो है करना चाहिए। आप जो है डिलीशन की तरफ मत जाइए, पूरा सिलेबस कीजिए। यदि आपके टीचर, मान लिया कई बार ऐसा होता है ना क्लास में सभी तरह के बच्चे होते हैं, हो सकता है आपके टीचर ना करवाए, तो आपने खुद से करने हैं, आप खुद से कीजिए, पूरा सिलेबस कीजिए बेटा, क्योंकि बाद में अब जैसे मान लिया आप इलेवेंथ में चले गए और कुछ जैसे एक मेथड आता है कंप्लीटिंग the square, ये आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ वहाँ पे भी यूज होता है। मान लिया आप इंटीग्रेशन कर रहे हो तो वहाँ पे भी इस मेथड का यूज हो रहा है। अब बाद में थोड़ी हम सीखेंगे, तो आपने आपकी कोशिश रहनी चाहिए भी हम जो है ये मेथड यहाँ पे भी कर लें, क्यों ना हम टेंथ क्लास में ही ये मेथड कर लें।
ठीक है। तो जो बच्चे मैथ्स के साथ जा रहे हैं, मतलब नॉन मेडिकल ले रहे हैं या इवन कि आप कॉमर्स के साथ जा रहे हैं या आर्ट्स विद MATHEMATICS ले रहे हैं, वो सब बच्चों का स्ट्रीम हो सकता है नेक्स्ट में, आप लोगों ने सोच ही लिया होगा अब तक तो। तो आपने मैथ्स का पूरा सिलेबस करना है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस के साथ आप जाएँ तो बेटर रहेगा बेटा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका बहुत ज़्यादा, क्योंकि टाइम तो देखो आपका वन ईयर ही है। पहले जो बच्चे होते दो साल पहले बच्चे, वो भी बच्चे सिलेबस पूरा करते थे। ऐसा तो नहीं है कि टाइम कम आपके पास, टाइम कम पूरा है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सिलेबस पूरा करना है। और आपके जितने भी आगे एग्जाम्स होंगे, मान लिया कोई बच्चा ओलंपियाड के साथ जा रहा है, ओलंपियाड के साथ जा रहा है, उसको तो पूरा सिलेबस करना ही पड़ेगा बेटा, ठीक है। तो जो बच्चे आगे मैथ्स ऑप्ट करना चाह रहे हैं, जो अपना कैरियर MATHEMATICS के साथ देख रहे हैं, तो वो बच्चे अपना हंड्रेड परसेंट सिलेबस करके चलना बेटा, क्योंकि टेंथ के बाद मान लिया आप इलेवन ट्वेल्थ में जा रहे हो और फिर से उन टॉपिक का आपका यूज होगा, तो आपको टाइम फिर कंज्यूम होगा बेटा। आप इलेवेंथ का कोर्स करोगे कि टेंथ वाले टॉपिक्स करोगे, तो बेटर है आप जो है अभी अपना पूरा सिलेबस करें। और दूसरा, अभी हमने क्लास टेन का स्टार्ट कर दिया है, जो हमारा चैनल है उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। हम आपको जो है बेसिक कंसेप्ट से लेके हाई लेवल तक, उसमें आपको R D Sharma, R S Agarwal, और आपको एक ही जगह पे सब कुछ मिलने वाला है। चाहे आप DPP ले लेना, चाहे आप, आपके नोट्स हैं, हर तरह के आपको स्टडी मटेरियल वहाँ पे मिलेगा। इवन कि एग्जाम से रिलेटेड कोई भी आपकी इन्फॉर्मेशन है वो सब आपको वहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है बेटा जी। तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपके साथ शेयर करनी थी बेटा, ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। तो वीडियो अच्छी लगी है तो स-, आपने शेयर करना है, और मिलते बेटा नेक्स्ट लाइव क्लास में। Bye bye and take care.